अभी यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहे हैं। दक्ष भाई लिख रहे हैं, सूर्या वर्सेस आदिल रशीद की बैटल पर आपका क्या कहना है और आपके हिसाब से क्या सूर्या वो इनसाइड आउट सिक्स मारने का ट्राई करेगा लाइक 2022 सेमीफाइनल? डेफिनेटली सूर्य कुमार यादव करेंगे, but I am looking a better matchup Adil Rashid versus Shivam Dube. अगर वो सेटअप होता है और शिवम दुबे यहाँ पर अगर डिलीवर करने में सक्सेसफुल होते हैं, क्योंकि Adil Rashid kind of bowler जो गेंद को हवा जरूर देते हैं और शिवम दुबे के सामने जब आप गेंद को हवा देते हैं तो शिवम दुबे थोड़ा सा आ, मतलब बॉल के नीचे आने में थोड़ी आसानी रहती है। तो अगर फ्लैटर ट्रेजेक्टरी पर फेंकते हैं तो because उनकी हाइट अच्छी है तो एलिवेशन उतना मिलता नहीं है। जब क्या होता है ना, जब लंबी हाइट का बैट्समैन होता है तो गेंद के नीचे जाने में थोड़ी सी दिक्कत रहती है उसमें। अच्छा, जब बॉलर हवा देता है तो नीचे जाने में उतनी ज्यादा दिक्कत नहीं रहती, वो एलिवेशन बेसिकली जो होता है वो आसानी से मिलता है। तो मुझे लगता है कि शिवम दुबे जिस तरह के लेग स्पिनर के सामने या लेफ्ट आर्म स्पिनर के सामने ज्यादा ज्यादा कंफर्टेबल होंगे वो आदिल रशीद होगा। जैसे एडम जंपा शिवम दुबे को जब गेंदबाजी कर रहे थे तो आपने देखा कि एकदम काफी फुल और फ्लैटर ट्रेजेक्टरी की गेंद उन्होंने की शिवम दुबे को, तो उसके नीचे जाना शिवम दुबे के लिए थोड़ा मुश्किल हो रहा था। हालांकि देखो माइंडसेट की भी बात है कि वो उतने चांसेस उन्होंने लिए नहीं और वो लिए नहीं, बट मुझे लगता है कि रोहित शर्मा ने जरूर शिवम दुबे के साथ इस बारे में बात की होगी कि इस बार अगर आपने आदिल रशीद को तोड़ दिया ना रख के जैसे जैम्पा को तोड़ा है, तो आप आधा मैच वहीं जीत लेंगे। Because England की तरफ से अगर गेंदबाजी देखो ना तो रीस टॉपली भी टी ट्वेंटी क्रिकेट में is not a wicket taking bowler, बहुत मतलब विकेट ले सकते हैं, लेने को तो कोई भी ले सकता है ना, बट आप अब तक जिस तरह का वर्ल्ड कप गया है तो वो नॉर्मल एक गेंदबाज आपको लगे हैं रीस टॉपली एक एंड से। दूसरा जोफ्रा आर्चर हैं जो वापसी कर रहे हैं अभी, ये वो जोफ्रा आर्चर नहीं है जो हमसे जो अब से हम कुछ साल पहले देखा करते थे, जो जो जोफ्रा आर्चर तो बहुत डेंजरस था, जिसको मारना भी मुश्किल था, जो विकेट भी निकालता था। अब ये वो जोफ्रा आर्चर तो है नहीं। और मार्क वुड को ये खिलाएंगे या नहीं खिलाएंगे, मुझे लगता नहीं है खिलाएंगे, ये खिलाएंगे जॉर्डन को। सो जॉर्डन को आईपीएल याद दिलाना है कि आईपीएल में जब जॉर्डन आते हैं चार ओवर में पचास पचास सात साठ रन पड़ते हैं ना, वो शायद ना दिला पाए, बट विकेट के हिसाब से जरूर याद दिलाना है कि जिस तरह से जॉर्डन जो है वो आईपीएल में आके खेलते हैं उनका किस तरह का हाल होता है। सो England की गेंदबाजी ठीक है, मतलब ओके, जोफ्रा आर्चर एक बहुत अच्छे गेंदबाज हैं। जॉर्डन वैसे तो यार अगर ओवरऑल करियर और वो सारी चीजें देखें तो नहीं है, बट बट England के लिए खेलते हुए थोड़ा डेथ ओवर में अच्छी गेंदबाजी करते हैं कभी कभी। रीस टॉपली मुझे लगता है कि आप एक बॉलर पकड़ सकते हैं जिसको तोड़ सकते हैं, और दूसरा आपको तोड़ना पड़ेगा आदिल रशीद को, और लियाम लिविंगस्टन भी गेंदबाजी करने के लिए आएंगे। शायद मोइन अली हो सकता है कि कम गेंदबाजी करें, बट हिस्टोरिकली अगर देखो ना, मोइन अली इंडिया के खिलाफ ज्यादा सक्सेसफुल रहे हैं एज अ बॉलर। उन्होंने टेस्ट क्रिकेट में भी और लिमिटेड ओवर क्रिकेट में भी इंडिया के खिलाफ खूब विकेट निकाले। ऑफ़ स्पिनर होते हुए वो इंडियन राइट हैंडर्स के विकेट लेके जाते हैं। तो इस बार वो ना जो टिप्पा पकड़ते हैं ना राइट हैंडर के सामने थोड़ा सा चौथे स्टंप से गेंद पड़ के अंदर आती है, वो टिप्पा नहीं पकड़ने देना मोइन अली को, क्योंकि वो टिप्पा पकड़ लेते हैं फिर वहीं डालते रहते हैं। और अच्छा ये विकेट भी ऐसा है कि आपने स्पिनर को टिप्पा पकड़ने दिया ना तो फिर स्पिनर आप पर हावी हो जाएगा। तो यहाँ पर अगर मैं टैक्टिकली समझूं, England के जो स्पिनर है ना वो अच्छी गेंदबाजी कर सकते हैं, बट अगर आपने उनको शुरू से अंडर प्रेशर डाला तो ये बिखर भी सकते हैं। आपने अलाउ किया मोइन अली को टिप्पा पकड़ने के लिए तो मोइन अली आपके ऊपर चढ़ के बैठेगा। आदिल रशीद को आपने अलाउ किया गेंद डालने के लिए सही जगह पर तो वो आपके ऊपर चढ़ के बैठेगा। आदिल रशीद का एक चीज और है टैक्टिकली कि आदिल रशीद की गुगली पर थोड़ा ध्यान देना। ये ये जो है ना, चाहे लेफ्ट हैंडर खेल रहा हो चाहे राइट हैंडर खेल रहा हो, आदिल रशीद की गेंदबाजी में आपको और ज्यादा कोई खास वो आपको देखने को नहीं मिलेगा। उनका गुगली जो है वो ज्यादा विकेट टेकिंग डिलीवरी बनता है, वो राइट हैंडर के अगेंस्ट भी बनता है और लेफ्ट हैंडर के अगेंस्ट भी बनता है। राइट हैंडर के अगेंस्ट क्या है कि गुगली उनका पड़ के अंदर आया तो आपको एलबीडब्ल्यू कैंडिडेट बनाता है, और उन्होंने बोल्ड पर बहुत सारे विकेट इस, इसी वर्ल्ड कप में निकाले हैं। सो गुगली उनकी अच्छी स्पिन होती है। जैसे आप आज के दौर में देखें तो रवि बिश्नोई की भी गुगली काफी अच्छी स्पिन होती है। सो, इनकी भी गुगली जो है वो काफी अच्छी स्पिन होती है, अंदर पड़ के काफी आती है। चहल जैसे गुगली करते हैं उनकी गुगली उतनी टर्न नहीं होती। अमित मिश्रा की अच्छी टर्न हुआ करती थी, तो मैं मतलब एक सिमिलर काइंड ऑफ बॉलर ढूंढ रहा था एग्जांपल देने के लिए कि अमित मिश्रा की गुगली जैसे टर्न होके पीयूष चावला की गुगली पड़ के बड़ी शार्प अंदर आती थी। तो ये उस तरह के गेंदबाज हैं जिनकी गुगली पड़ के शार्प अंदर आती है और वो विकेट टेकिंग डिलीवरी बनती बनती है। सो, उसको थोड़ा सा बस ध्यान रखना पिक करते हुए, और ध्यान से आपको हाथ देख के खेलने की कोशिश ज्यादा करनी है कि गुगली जब पड़े तो उसको आप संभाल लेना, बाकी लेग स्पिन में आपको ये उतना थ्रेटन नहीं करेंगे। ये गेंद को हवा देगा देगा और आप अच्छा कदमों का इस्तेमाल करें इनके के, इनके खिलाफ, आइदर फुल पे लें या कट के मौके भी आपको देंगे। ये गेंदबाज जो है ना वो ज्यादातर विकेट जो निकालता है वो गुगली इनकी काफी एक विकेट टेकिंग डिलीवरी रही है, जो बहुत सारे इस इस वर्ल्ड कप में बैट्समैन रहे हैं नई नई टीमों के, वो पढ़ने में सक्सेसफुल नहीं रहे। सो इंडियन बैट्समैन हाथ से गेंद पढ़ सकते हैं, लाइक विराट कोहली और रोहित शर्मा तो कम से कम ये काम कर सकते हैं। शिवम दुबे भी खेल रहे हैं, ये भी जो भी नीचे के बैट्समैन खेल रहे हैं, कोशिश करें उस गुगली से थोड़ा बच के रहना, इनके ऊपर टारगेट करना, ये दूसरी चीज। और तीसरा लियाम लिविंगस्टन, लियाम लिविंगस्टन को हल्के में मत लेना, he is a more than a part time spinner. पिछले बार भी हमने थोड़ा सा उनको हल्के में लिया, अलाउ किया उनको भी। तो जैसे मोइन अली के लिए मैंने कहा कि इनके ऊपर एकदम आपको अटैक करना है। सो इन शॉर्ट वही होगी बात कि आपको England के Spinners को जरूर अटैक करना है, because अगर आपने इन Spinners को अटैक नहीं किया तो यही स्पिनर आपको फंसा लेंगे। और England के पास वो हमारे जैसे स्पिनर नहीं है, जैसे हमारे पास अक्षर पटेल है, हमारे पास रविंद्र जडेजा है, हमारे पास कुलदीप यादव है, जो कंसिस्टेंट गेंद डालते रहेंगे। इनका क्या है ना, शॉट्स पड़ेंगे तो इनकी लाइन भी वैसे भी आपको बैरी होती हुई दिखेगी, उतना कंसिस्टेंट लाइन से डालने वाले स्पिनर नहीं है। अगर आप इनको मार दें कुछ शॉट्स तो फिर इनको ज्यादा बिखरते हुए आप देखेंगे, क्योंकि आप टी ट्वेंटी क्रिकेट में जब भी आईपीएल में खेलने के लिए आते हैं तो इतनी गेंदबाजी उनसे की होती नहीं है, कराई नहीं जाती है। तो आप देखते हैं, नतीजा आप देख चुके हैं। और वैसे यहाँ पर आप देखें कुलदीप अक्षर डिफिकल्ट सिचुएशन में भी लगातार गेंदबाजी करते हैं और विकेट्स निकालते हैं। तो England के Spinners को टारगेट करना मेरे लिए बहुत जरूरी रहेगा, क्योंकि अगर आपने England के Spinners को अलाउ किया then आप मिडिल ओवर में फिर से फंस जाएंगे। एंड uh, पता नहीं रोहित शर्मा यही सोच के शिवम दुबे को सेलेक्ट करके लाए थे। अब देखना है कि जो हम बड़ी पारी की बात कर रहे हैं, एक एक्सेप्शनल पारी की बात कर रहे हैं, वो कहाँ से आती है? वो विराट कोहली से आती है, रोहित शर्मा रिपीट करते हैं, तीन नंबर ऋषभ पंत, सूर्य कुमार यादव, संजू सैमसन, हार्दिक पांड्या, अक्षर पटेल, क्योंकि स्पिनर के खिलाफ situation depending upon the situation उनका प्रमोशन भी हो सकता है। सो ये ये इंटरेस्टिंग चीज रहेगी। और टैक्टिकल मैचअप में सबसे इंपॉर्टेंट चीज यही है कि हमने England के Spinners को जितना बेहतर खेला उतने ही बेहतर चांसेस हमारे जीतने के रहेंगे। और मुझे लगता है कि फास्ट बॉलर England के आपके बहुत ज्यादा विकेट तो नहीं निकाल पाएंगे, कम से कम वो जरूर हो सकता है कि जैसे अब बारिश लगातार हो रही है, विकेट मॉइस्चर या वो कंडीशंस हैं, तो एक डिफरेंट सिनेरियो हो सकता है कि फास्ट बॉलर कितना प्ले में आएंगे। लेकिन अगर मैं नॉर्मल केस सिनेरियो अज्यूम करूं तो जो मैचअप दिख रहा है और जो कहानी दिख रही है वो मुझे कुछ ऐसी ही नजर आ रही है। बाकी रही इंडिया की गेंदबाजी की बात, ये तो इंडिया की बैटिंग वर्सेस England की बॉलिंग की बात हुई। बाकी अगर मैं इंडिया की गेंदबाजी की बात करूं, so traditionally England leg spinner को अच्छा नहीं खेलता, और जब भी उनके सामने लेग स्पिनर आता है तो England हमेशा जो है ना, अब आजकल हमने देखा है कि England के बैट्समैन लेग Spinners को अच्छा मारते हैं, हाथ से पढ़ना अभी भी नहीं शुरू किया उन्होंने, लेकिन वो गेंद की लाइन पढ़ के अच्छा मारते हैं। लेकिन यही टीम थी जब इंडिया में वर्ल्ड कप खेल रही थी और थोड़े फंसे फंसे से विकेट थे तो सारी बैटिंग लाइनअप सरेंडर कर गई थी। फाइन सेमीफाइनल में भी नहीं पहुंची England की टीम और अफगानिस्तान से हार गए और भी मैचेस हार गए, इंडिया ने 228 चेज नहीं करने दिया, ये सब आपने देखा है। सो England की बैटिंग बहुत डेंजरस है अच्छे विकेट पर Spinners के खिलाफ। यही बैट्समैन दुनिया के सबसे खतरनाक विकेट हैं, लेकिन जब बॉल फंस जाए तो साउथ अफ्रीका ने इनको 160 नहीं चेज करने दिया था। केशव महाराज दो तीन विकेट निकाल करके ले गया था, वो तो उस दिन इन्होंने तबरेज शम्सी को खिलाया नहीं, एक ओवर मार्करम कर गए, वो भी चार रन में निपट गए। सो बॉल यहां पर फंसेगा, तो हमारे Spinners को थोड़ा सा England को फंसा के ही रखना है, है ना। और ये जब आप इनको फंसाएंगे ना, इनका टेम्परामेंट वो नहीं है कि ये थोड़ा पेशेंस के साथ खेल जाएं, ये फड़फड़ाएंगे जरूर, और जब ये फड़फड़ाएंगे तो आपको ये आउट होने की अपॉर्चुनिटी भी दे के जाएंगे। तो थोड़ा सा स्मार्ट प्ले इंडियन टीम को यहाँ पर देखना पड़ेगा और होपफुली इंडिया इसमें सक्सेसफुल हुई तो जीत हमारी होगी।